Good morning students, class 6 आज का अपना टोपिक है nearest thousand पहले हमने nearest tens और hundred पढ़ा था आज है nearest thousand देखिए मैंने आपको बताया है वह आई तरीका इसके लिए सभी में वो ही रूल काम करता है बस उसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं है tens जो होता है nearest tens tens के लिए हमें देखना होता है once hundred जो होता है hundred के लिए देखना होता है tens और thousand की जब बात कर रहे हैं उसके लिए आपको देखना है hundred place पे कौन सा digit है उस number में जैसे 7,268 thousand कौन से होते हैं thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand, ten thousand, eleven thousand, twelve thousand thirty-nay से तो हमें पहले यह देखना है कि 7,268 के बीच में 7,268 जो है वह आपका है 7,000 और 8,000 के बीच में यह है 7,000 और 8,000 के बीच में 7,268 7,000 से बड़ा है और 8,000 से छोटा है अब हमें इसको 7,000 में करना है या 8,000 में यह पता करने के लिए हमें क्या करना है नीचे लिखावा 8,000 में राउंडिंग ओफ करते हैं राउंडिंग ओफ थाउजंड बे तो हमें एंडेट पे इस पे देखते हैं और आपको इसका मैंने बिल्कुल बताया है वैस अब में काम करता है वो रूल अगर यह डिजिट होते हैं 1,2,3,4 तो यह जाता है कहाँ पे पीछे वाले में 5,6,7,8,9 यह जाता है कहाँ पे आगे की तरफ 4 वर्ड ठीक है तो देखिए इसके जो 101 स्टेंट सेंडेट पर इस पे कौन सा डिजिट है 2 कौन सा डिजिट है और 2 जो है वो कहाँ पे जाता है पीछे पीछे कौन सा है इसका नंबर 7,000 और आगे है 8,000 तो यह किस में जाएगा 7,000 में ठीक है इसी के कोडिंग यह क्यूशन है देखिए 5,713 किस-किस के बीच में है यह 5,000 और 6,000 के बीच में है अब हमें देखना है कि जाएगा कौन से में तो देखिए इसके एंडेट पे कौन है 7 और 7 कहा जाता है हमेशा आगे तो यह कौन से में जाएगा नेरेस्ट 6,000 में जाएगा इसी के कोडिंग क्यूशन आज आपको करने है